सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। SSC GD 24 की नई वाली भर्ती का फिजिकल कब से स्टार्ट होगा, आप सभी के रिजल्ट कब तक आ जाएंगे, इसी को लेकर एक नया नोटिस जारी किया गया है आईटीबीपी के द्वारा। ये नया नोटिस क्या है और नोटिस आपको कहां मिलेगा, तो ये नोटिस मेरे टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल हो जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, वहां से जाके इसके ऑफिशियल नोटिस को आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ये नोटिस क्या है तो मैं बता दूं, आज से कुछ दिन पहले आप सभी को पता है SSC GD के फिजिकल में एक नए चीज को इंक्लूड किया गया था, वो था आरएफआईडी। आरएफआईडी क्या होता है? रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन डिवाइस, जो कि फिजिकल टाइम पे पैरों में लगा के बच्चों को दौड़ाया जाता है, उनके फिजिकल को डिजिटली मॉनिटर किया जाता है। दिल्ली पुलिस और यूपी पुलिस के फिजिकल में ऑलरेडी आरएफआईडी का यूज हो चुका है और अब की बार SSC GD के फिजिकल में भी यूज होने वाला था और इसी के लिए टेंडर जारी किया गया था आईटीबीपी के द्वारा, पर वो टेंडर को अभी तक कंप्लीट नहीं किया जा सका है। बार बार टेंडर के डेट को एक्सटेंड किया जा रहा है और अभी फिर से टेंडर के डेट को एक्सटेंड कर दिया गया। अगर हम लोग बात करें कितनी बार टेंडर के डेट को एक्सटेंड किया जा चुका है, तो अभी तक 5 बार टेंडर के डेट को एक्सटेंड किया जा चुका है और अभी फिर से टेंडर के डेट को एक्सटेंड किया जा रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, पहले टेंडर कंप्लीट होने का डेट था 11 जून 2024 और अभी जो टेंडर कंप्लीट होने का डेट है वो है दोस्तों 19 जून 2024, मतलब फिर से टेंडर के डेट को आगे बढ़ा दिया गया। तो दोस्तों अभी तक कोई एजेंसी फाइनल नहीं हो पाई जो SSC GD का फिजिकल कंडक्ट कराएगी बच्चों का और दोस्तों सारा प्रोसीजर कंप्लीट कराने वाली है। तो अगर कोई एजेंसी नहीं मिलती है तो अब क्या होगा? अगर कोई एजेंसी नहीं मिलेगी तो जो आपका फिजिकल होगा वो दोस्तों आप सीआरपीएफ जो आपके पहले कंडक्ट कराती थी वही दोस्तों आपके फिजिकल कंडक्ट कराएगी और उसमें दोस्तों आपका जो रनिंग वो रोड पे होने वाला है, 24 मिनट का आपको टाइम मिलेगा, ठीक है, और आराम से आप फिजिकल दे पाओगे क्योंकि कोई एजेंसी मिल नहीं रही है। तो अब दोस्तों 90% चांस है कि जो आपका फिजिकल होगा, हो सकता है कि 90% ज्यादा मैं बोल रहा हूँ, 60% का चांस है कि सीआरपीएफ कंडक्ट कराएगी SSC GD का फिजिकल, बहुत ज्यादा चांस है क्योंकि अभी तक कोई भी एजेंसी फाइनल नहीं हो पाई है जो दोस्तों आपका फिजिकल कंडक्ट कराएगी बोल के। तो दोस्तों अगर सीआरपीएफ फिजिकल कंडक्ट कराती है तो अब आपके रिजल्ट कब तक आएंगे, क्योंकि दोस्तों इसके बीट का डेट तो आगे बढ़ चुका है, तो क्या इसका असर रिजल्ट के ऊपर पड़ेगा? तो जी नहीं, इसका असर रिजल्ट के ऊपर नहीं पड़ना चाहिए। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ तो मैं बता दूं, मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूं कि देखिए जो आपका फिजिकल होता है वो एमएचए डिसाइड करता है कि कौन सी नोडल एजेंसी आपके फिजिकल कंडक्ट कराएगी, क्या होगा क्या नहीं, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के हाथ में वो रहता है। लेकिन जो आपके रिजल्ट देना या ना देना ये सब एसएससी के हाथ में होता है। तो इलेक्शन खत्म हो चुका है, एसएससी अपने काम में लग चुकी है, बहुत जल्दी SSC GD का रिजल्ट आपके हाथ में होगा और बहुत जल्दी आप अपना रिजल्ट देख पाओगे आपका सिलेक्शन हुआ कि नहीं हुआ। अब दोस्तों जो बात करते हैं हम लोग बीट की, कि अब इसके डेट को बार बार एक्सटेंड किया जा रहा है, तो दोस्तों इसके लिए आपको टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। आपका फिजिकल ग्राउंड पे हो या रोड पे हो, आपके पैर में आरएफआईडी लगे या ना लगे पे होगा चाहे रोड पे होगा, इससे कोई मतलब नहीं है। आपको मेहनत करनी है, मेहनत करोगे सिलेक्शन होगा, किसी का बाप आपका सिलेक्शन नहीं रोक पाएगा। मेहनत नहीं करोगे सिलेक्शन नहीं होगा, चाहे फिजिकल किससे भी हो, चाहे आरएफआईडी लगा के हो चाहे ना हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बस अपना फिजिकल आप मजबूत करो, 24 मिनट के अंदर 5 किलोमीटर रनिंग आपको कंप्लीट करना है, इसकी मेहनत में लग जाओ। आपका जो फिजिकल होगा उसका डेट मैं अभी से आपको बता दे रहा हूँ, जुलाई के फर्स्ट वीक में फिजिकल होने का कोई चांस नहीं है, ना सेकंड वीक में होगा, लास्ट वीक में मतलब 25 से लेकर 26 तारीख के भीतर SSC GD का फिजिकल होने के चांसेस हैं जुलाई में। तो गर्मी बहुत ज्यादा हो रही है, इसी कारण की वजह से अभी देख रहे हो सीआरपीएफ प्लेसमेंट का फिजिकल अभी तक कंडक्ट नहीं कराया जा सका, क्योंकि गर्मी बहुत डेंजर हो रही है, इसी के चक्कर में सब डिले किया जा रहा है। तो परेशान नहीं होना है, मेहनत करनी है, बाद बाकी आपको टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। इसके डेट को थोड़ा सा आगे बढ़ाया गया है, तो अब दोस्तों परेशान होने की सबसे ज्यादा कोई जरूरत नहीं है। बाद बाकी रिजल्ट का रहा तो रिजल्ट दोस्तों एसएससी के हाथ में, वो कभी भी रिलीज कर दिया, इसके लिए टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। अगर रिजल्ट एसएससी रिलीज कर देता तो बाद बाकी बच्चों का टेंशन नहीं होता। जो बच्चों का सिलेक्शन होता वो बच्चे आराम से तैयारी करते फिजिकल की, जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं होता वो SSC GD की नई भर्ती की तैयारी करते जो 2025 में आ रही है। लेकिन इसमें तो एसएससी का सबसे बड़ा रोल है कि अभी तक वो रिजल्ट जारी ही नहीं किए बच्चों का, अगर रिजल्ट जारी कर दे तो टेंशन नहीं होता। अब बहुत सारे बच्चों को उनमें एक चीज का और डाउट है कि सौरभ भाई जो स्कोर कार्ड होगा हमारा, वो स्कोर कार्ड कब से हमें दिखना स्टार्ट होगा, जैसे रिजल्ट आएगा उसी टाइम हमें स्कोर कार्ड दिखना स्टार्ट होगा या कुछ दिन के बाद दिखेगा। तो अगर दोस्तों पहले वाली भर्ती की बात करें जो 2023 में निकाली गई तो उसका स्कोर कार्ड 25 दिन के बाद शो किया था जब रिजल्ट आया था। तो अब की बार आकलन लगाया जा रहा है कि रिजल्ट आने के 10 से लेकर 15 दिन के बाद भीतर आपके स्कोर कार्ड शो करना स्टार्ट कर देगा। यही आपके डेट रहेंगे, उसके लिए आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। बात बाकी मैं आपको एक बताना चाहता हूँ, अगर आप SSC GD के साथ आरपीएफ कांस्टेबल एसआई की भर्ती की भी तैयारी कर रहे हो तो एडुका जोन की तरफ से आप सभी के लिए one the best practice set book आ चुकी है, जिसमें आपको मिलेंगे 20 practice set plus MCQ plus question आपको मिल जाएंगे और ये आपके सिस्टम पूरी पूरी सहायता कर देगी। और इसी के साथ दोस्तों इनका एक गाइड बुक भी आ जाता है, गाइड बुक से आप पूरा दोस्तों सिलेबस कंप्लीट कर लेना और then दोस्तों प्रैक्टिस बुक से प्रैक्टिस कर लेना, इससे आपको पता चल जाएगा कि आपका लेवल क्या है और कैसी आपकी तैयारी चल रही है। तो ये दोनों सिस्टम पूरी पूरी सहायता कर देगी और इंग्लिश एडिशन की one of the best book रहने वाली है। इस दोनों बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप इस बुक को परचेस कर सकते हो और दोस्तों आरपीएफ कांस्टेबल एसआई में अपना सिलेक्शन पक्का कर सकते हो। और जो SSC GD की तैयारी कर रहा है उनको मेहनत करनी है, बदन पे वर्दी चढ़ेगी और दोस्तों आपके फिजिकल बहुत जल्दी कनेक्ट कराए जाएंगे, इसके लिए परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। बट बाद बाकी एजेंसी नहीं मिल रही तो खुशखबरी है यार, बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिनको पसंद नहीं आ रहा था कि ऐसे होगा वैसे होगा, बस हमें फिजिकल देना है, सौरभ भैया पहले जैसे कराते तो अच्छा होता, तो इन सभी के लिए खुशखबरी है। बस बाकी दोस्तों क्या कंफर्म है कि अभी सीआरपीएफ भी आपके फिजिकल कराएगी? तो जी हाँ, लग तो ऐसा ही रहा है कि सीआरपीएफ भी कराएगी, क्योंकि बात बाकी अभी तक कोई एजेंसी फाइनल हो नहीं पाई है, बार बार इसके डेट को आगे बढ़ाया जा रहा है। और जो खबर मिल रही है, ठीक है, सूत्रों के अकॉर्डिंग बहुत बड़ी मीटिंग भी हो रही है आप सभी की, ठीक है, उस मीटिंग में ये डिसाइड किया जाएगा कि अगर दोस्तों आपकी एजेंसी वगैरह नहीं मिलेगी तो क्या होगा। मैं, मुझे पता है अगर कोई नहीं मिलेगी जो आपका फिजिकल कनेक्ट कराएगी एजेंसी वगैरह, तो बाद बाकी सीआरपीएफ जिंदाबाद है, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है, आपको बस मेहनत करनी है। और जिन बच्चों का 5 किलोमीटर का रनिंग 24 मिनट के भीतर आ रहा है सभी को बेस्ट ऑफ लक। और जिन बच्चों का नहीं आ रहा है अब उनके पास टाइम है ज्यादा मेहनत करने की, अगर आप ज्यादा मेहनत करोगे तभी सिलेक्शन होगा। टाइम आपके पास अच्छा खासा है, अभी भी लोगे तो आपके पास अप्रोक्स डेढ़ महीने का टाइम है, डेढ़ महीने का टाइम कम नहीं होता, आराम से आप सिलेक्शन ले सकते हो, बस आपको मेहनत करनी है और बदन पे वर्दी तभी चढ़ेगी जब आप मेहनत करोगे।
नहीं तो दोस्तों बदन में वर्दी नहीं चढ़ेगी और आप मेहनत नहीं करोगे। किसी की बातें मत सुनो, फिजिकल तैयारी में लग जाओ। बाद बाकी जुलाई में आपके फिजिकल होने हैं, ये पूरा कंफर्म है, कोई रोकने वाला नहीं है, फिजिकल आपके होंगे। बस हाँ, हो सकता है जुलाई के लास्ट वीक में हो। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि देखिए सीआरपीएफ ट्रेड्समैन का रिजल्ट आया था, अगर कोई यहाँ पे एजेंसी नहीं फाइनल हो रही है तो आपके सीआरपीएफ फिजिकल कराएगी, तो पहले सीआरपीएफ ट्रेड्समैन का फिजिकल होगा, उनका फिर ट्रेड टेस्ट होगा, मेडिकल के लिए उनका बाद में होने वाला मेडिकल, पहले आपका दोस्तों फिजिकल ट्रेड टेस्ट हो जाएगा, इसके बाद दोस्तों वो आपके एसएसजीडी का फिजिकल कंडक्ट कराएगी। एसएसजीडी का फिजिकल भी छोटे मोटे आकार में नहीं होगा, दो लाख नौ हजार प्लस कैंडिडेट हैं, तो बहुत बड़ी संख्या है, छोटी मोटी संख्या नहीं है, तो इसके लिए भाई टाइम थोड़ा लगता है। बाद बाकी टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। मैं होपफुली आपका सारा डाउट क्लियर कर दिया होगा। अगर और कुछ भी डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन खुला है, आप मुझे कमेंट कर सकते हो। और मैं हाथ जोड़ के निवेदन करना चाहता हूँ एसएससी वालों से, भैया बच्चों का रिजल्ट जल्दी दो। अगर तुम रिजल्ट दे देते तो बच्चे टेंशन नहीं होते, बच्चे बहुत ज्यादा परेशान है खासकर रिजल्ट को लेके। तो भाई फटाफट रिजल्ट जारी करो और बच्चों को भैया तैयारी में लग जाओ कि बच्चे एसएसजीडी की इस भर्ती की तैयारी करें कि नई भर्ती की तैयारी में लगेंगे। फाइनल तो करो, कुछ तो करो एसएससी, कहाँ सो गए मेरे जान, जल्दी जाके निकालो रिजल्ट, बहुत अच्छा होगा रिजल्ट आ जाएगा। तो मैं तो इंतजार में हूँ कि रिजल्ट कब आए बच्चों का, बट ज्यादातर चांसेस है कि 16 से लेकर 17 तारीख के भीतर एसएसजीडी का रिजल्ट आ जाएगा कभी भी वेबसाइट के ऊपर, तो परेशान नहीं होना है। बात बाकी फिगर ही क्या है, बात जब Sourav Mishra inform video चल रहा है आपके साथ, आपका भाई है ना, इसमें कोई जरूरत नहीं है। सारा डाउट मैंने क्लियर कर दिया होगा, और कुछ भी डाउट रह गया हो कमेंट सेक्शन खुला, आप मुझे कमेंट कर सकते हो। जय हिंद, जय भारत, लव you मेरे सारे भाई को।